आप सभी को जय मसीह की Hindi Bible Study इस चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो के ज़रिए मैं एक बहन की गवाही को आपके सामने शेयर करना चाहती हूँ। ये बहन कौन थी और परमेश्वर ने इस बहन के जीवन के ज़रिए कौन सा अद्भुत कार्य किया, इन बातों को मैं आपके सामने लेकर आना चाहती हूँ। ये बहन का जन्म सन सोलह सौ उनहत्तर, 1669 में इंग्लैंड में हुआ। जब ये बहन 19 साल की थी तब उनका विवाह एक प्रभु के दास के साथ होता है और उनका नाम है सैमुअल वेस्ली। अब आप लोग इस नाम को सुनकर आप में से कुछ लोग पहचान लिया होगा कि मैं कौन से बहन के बारे में बताना चाहती हूँ। ये बहन का नाम है सुजैना वेस्ली। सुजैना वेस्ली और उनका हस्बैंड सैमुअल वेस्ली को परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा इनके परिवार में 19 बच्चों का जन्म होता है, लेकिन कुछ कारणवश इनके परिवार में से 9 बच्चों की मौत हो जाती है। अब इस परिवार में 10 बच्चे रह जाते हैं। सुजैना वेस्ली का हस्बैंड एक प्रभु के दास है और इसलिए वो बहुत समय घर से बाहर रहते थे और भी कुछ कारणवश उनको घर से बाहर या घर से दूर रहना पड़ा। तो घर की सारी जिम्मेदारी सुजैना के हाथों में था। अब ये बहन के जीवन को जब हम देखते हैं, इनके हाथों में बहुत सारी जिम्मेदारी, एक परिवार को चलाना, 10 बच्चों को खिलाना, उनको पढ़ाना, सब्जी उगाना, गाय का दूध निकालना इत्यादि बहुत सारे काम इस बहन के हाथ में था। लेकिन ये बहन अपने सारे जिम्मेदारियों को बहुत अच्छे से निभाती है। इतने अच्छे से वो अपना फर्ज को निभाती है कि परमेश्वर के अनुग्रह से ये बहन के 2 बच्चे, जिनका नाम है जॉन वेस्ली और चार्ल्स वेस्ली, ये दोनों को परमेश्वर बहुत अद्भुत तरीके से इस्तेमाल करता है और इन दोनों प्रभु के दासों के जरिए परमेश्वर इंग्लैंड में एक बहुत बड़ा जागृति को लेकर आया। और ये दोनों भाइयों ने परमेश्वर के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत किया। लाखों किलोमीटर घोड़े पर सफ़र होकर उन्होंने परमेश्वर का वचन को अनेक जगह पे लेकर गए। ये दोनों भाइयों के द्वारा आज जो हम सुनते हैं मेथोडिस्ट कलीसिया, मेथोडिस्ट मूवमेंट की शुरुआत हुई। ये दोनों भाइयों के द्वारा परमेश्वर ने पूरे इतिहास को ऐसे हिला दिया कि उनके नाम लेते ही आज भी हम लोग परमेश्वर ने उस समय पर किया हुआ अद्भुत कार्य या वहाँ पर हुआ जागृति को हम याद करते हैं। ये दोनों भाइयों के द्वारा परमेश्वर इतना अद्भुत कार्य करता है कि प्रभु का वचन अनेक जगह पे पहुंचता है। इतना ही नहीं, इन दोनों भाइयों के द्वारा लगभग 6500 हिम्स या भजन रचे गए हैं। हम लोग जॉन वेस्ली के बारे में पढ़ते हैं कि वो अपने जीवन काल में लगभग चालीस हजार संदेशों को लोगों के सामने प्रचार किया। तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि दो भाई जिनको परमेश्वर ने बहुत अद्भुत रीति से इस्तेमाल किया। लेकिन जॉन वेस्ली को जब पूछा गया कि आपके जीवन में आपने प्रभु का वचन को सबसे ज़्यादा कब समझा या कौन आपको सिखाया, कौन है वो मुख्य पर्सन जिसने आपके जीवन को प्रभु के वचन से भरा, तो जॉन वेस्ली कहता है कि मैंने प्रभु का वचन सबसे ज़्यादा अपने माँ से सीखा है। सुजैना वेस्ली के द्वारा परमेश्वर ये अद्भुत कार्य इन दोनों के द्वारा करता है। मेरे प्रियो, हम लोग आज सुजैना वेस्ली के बारे में कुछ बातों को सीखने जा रहे हैं। आज ये संदेश मैं विशेष कर कर मदर्स के लिए, माताओं के लिए लेकर आ रही हूँ। सुजैना वेस्ली किस प्रकार की एक माँ थी? जब हम सुजैना वेस्ली के बारे में पढ़ते हैं, सुजैना वेस्ली अपने दस बच्चों को सिखाती थी। क्या सिखाती थी? जैसे बच्चे स्कूल जाकर बातों को सीखते हैं, वही बातें सुजैना वेस्ली अपने घर बिठाकर बच्चों को सिखाती थी। उसके साथ साथ सुजैना वेस्ली उनको बाइबल के बारे में पढ़ाती थी, उनको वचन याद दिलाती थी, मसीह कौन है, एक मसीही जीवन किस प्रकार होना है, इस प्रकार की बातें हर दिन सुजैना वेस्ली अपने बच्चों को सिखाती थी। इतना ही नहीं, सुजैना वेस्ली के जीवन से हम ये सीख सकते हैं, उनके बारे में ये पढ़ सकते हैं कि वो हर दिन एक घंटा अपने एक बच्चे के साथ समय बिताती थी। कब बिताती थी? वो सबको पढ़ाती थी सुबह से लेकर दोपहर, फिर दोपहर से लेकर शाम, वो उनको सारी बातें सिखाती थी और उसके बाद सोने से पहले वो हर दिन एक घंटा एक बच्चे के साथ बिताती थी। फॉर एग्जाम्पल, आज अगर पहला बच्चा के साथ एक घंटा का समय स्पेंड करती तो दूसरा दिन दूसरे बच्चे के साथ, तीसरा दिन तीसरे बच्चे के साथ, इस प्रकार वो हर एक बच्चे के साथ एक घंटा सोने से पहले समय बिताती थी। और वो उनके लिए एक रूटीन बन गया था, क्योंकि उनको ये एहसास था कि बच्चों के साथ व्यक्तिगत समय बिताना कितना ज़रूरी है। और ये समय का फ़ायदा उठाकर ये बहन उस बच्चे को सिखाती थी, उस बच्चे का गुण को पहचानने की कोशिश करती थी, उनको प्रभु का मार्ग में चलना कैसा है, ये सारी बातें उनको सिखाती थी। मेरे प्रियो, हम सोच सकते हैं या फिर हमारे मन में ऐसा सवाल आता होगा कि बहन ऐसे कैसे किया, इनके हाथ में इतनी जिम्मेदारी थी तब इन्होंने ये सारी बातों को पूरा कैसे किया। सुजैना वेस्ली का जीवन का एक सीक्रेट था जो मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ, शेयर करना चाहती हूँ। और अगर हम ये सीक्रेट को समझ जाए तो हम भी परमेश्वर के सामने एक अच्छी माँ बन सकती है।
सुजैना वेस्ली हर दिन अपने इस व्यस्त जीवन में, जहाँ पर उनको घर संभालना है, बच्चों की जिम्मेदारी है, बच्चों को पढ़ाना है, खाना खिलाना है, इन सारे जिम्मेदारियों के बीच में हर दिन वो दो घंटा परमेश्वर के लिए अलग करती थी। और वो दो घंटा वो प्रभु के सामने बैठकर प्रार्थना करती थी और बाइबल पढ़ती थी। तो उनके इस व्यस्त जीवन में ये कैसे मैनेज करती थी? सुजैना वेस्ली के चारों ओर बहुत सारा हलचल था क्योंकि बच्चे इतने थे, लेकिन सुजैना वेस्ली जब परमेश्वर के लिए समय अलग निकालती थी तो उनके पास एक कुर्सी था, उस कुर्सी पर बैठती थी, प्रभु का वचन को लेकर वो बैठती थी और अपना एप्रन को अपने सिर पर डालती थी। बच्चों को ये बात सिखाया गया था कि जब माँ इस प्रकार बैठती है तो कोई भी मम्मी के पास आकर उनसे बात नहीं करना है, क्योंकि उस समय पर मम्मी परमेश्वर से बात कर रही हैं। इस प्रकार हर दिन सुजैना वेस्ली दो घंटे परमेश्वर के सामने व्यतीत करती थी और बच्चों को सिखाया गया था कि वो लोग आपस में एक दूसरे का ख्याल रखें। मेरे प्रियो, ये बहन का निर्णय ये था कि मैं ज़्यादा अपने लिए फ्री टाइम नहीं लूँगी, लेकिन मैं सबसे ज़्यादा समय मैं अपने परिवार के लिए डेडिकेट करना चाहती हूँ और उसमें भी दो घंटे मैं परमेश्वर के साथ अकेले में समय बिताऊंगी। मेरे प्रियो, ये बहन का सीक्रेट क्या है? ये बहन इतने अच्छे से अपने परिवार को क्यों संभाल पाई? क्योंकि उन्होंने समय अलग निकालकर प्रभु के सामने बैठी, वचन को सीखा, परमेश्वर से बल और ताकत को प्राप्त किया और उन्हीं बातों को जो उन्होंने सीखा और अनुभव किया या परमेश्वर से जो बातें उन्होंने प्राप्त किया वही अपने बच्चों को वो पास ऑन करती थी। अपने बच्चों को वचन सिखाना, डेली डिवोशंस लेना, बच्चों को प्रभु के मार्ग में कैसे चलना है, ये सारी बातों को सुजैना वेस्ली अपने बच्चों को सिखाया। मेरे प्रियो, इतना ही नहीं, सुजैना वेस्ली हर संडे दोपहर को अपने बच्चों को संडे स्कूल पढ़ाती थी, बाइबल में से घटनाओं को सिखाती थी। और ये बात बाहर आ, किसी के पास पहुंच गया कि सुजैना वेस्ली संडे दोपहर को अपने बच्चों को पढ़ाती है। और धीरे-धीरे बाहर से भी लोग इस क्लास में आकर बैठने लगे, क्योंकि वो लोग सुजैना वेस्ली का वचन सिखाने का तरीका को बहुत पसंद करते थे। कुछ ही समय में वहाँ पर लगभग 200 लोग हर संडे दोपहर को उनके घर में इकट्ठा होते थे और सुजैना वेस्ली उनको बाइबल में से बातों को सिखाती थी। मेरे प्रियो, एक साधारण सी बहन के जरिए परमेश्वर अद्भुत कार्य किया और उनके पास इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी होने के बावजूद भी वो ये सारी बातों को बहुत अच्छे से कर पाए। बच्चों को संभालना, घर संभालना, अपने हस्बैंड को संभालना, अब हस्बैंड सेवकाई में थे तो उन उसमें भी हाथ बटाना और साथ में लगभग 200 लोगों को हर सप्ताह वचन पढ़ाती थी।
मेरे प्रियो, यहाँ पर हमें ये सीक्रेट समझ आता है कि इनके बच्चों में से परमेश्वर दो बच्चों को लेकर इतिहास को शेक, हम लोग इंग्लिश में इस प्रकार कहते हैं, God chose two of her children to shake the nations for him. परमेश्वर ने दो बच्चों को इस्तेमाल किया ताकि पूरे इतिहास को परमेश्वर बदल दे। एक बड़ी जागृति इंग्लैंड में आ गया, प्रभु का वचन फैलने लग गया। मेथोडिस्ट कलीसिया की शुरुआत यहाँ पर होती है। मेरे प्रियो, ये गवाही को सुनते समय आपके मन में किस प्रकार के विचार अब आ रहा है? आप सोच रहे हैं मेरे पास काम है, घर का काम है, बाहर ऑफिस का काम है, बच्चों की जिम्मेदारी है, मैं अपना माँ की जिम्मेदारी को अच्छे से नहीं निभा पा रही हैं। अगर इस प्रकार का एक सोच आपके अंदर आ रहा है, या फिर जब बच्चों के साथ आप डील करते हैं तो आप एक चिड़चिड़ापन को महसूस करते हैं, या फिर बहुत से वक्त आप बच्चों को देखकर ऐसा भी लगता होगा ये बच्चे मेरे लिए एक बोझ है। अगर ऐसे एक परिस्थिति से आप होकर जा रहे हैं तो मैं आज सुसैना वेस्ली का जीवन इसलिए आपके सामने लेकर आई ताकि आप इनकी गवाही को सुनकर आप स्वयं एक निर्णय लें कि मैं कुछ समय परमेश्वर के सामने अकेले बिताऊंगी और मैं अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करूंगी। मेरे प्रियो, मैं आपको एनकरेज करना चाहती हूँ, हर दिन एक आधा घंटा, वो ज़्यादा है तो कम से कम एक 20 मिनट या फिर आप उससे भी ज़्यादा ले सकते हैं, आप अकेले बैठकर अपने बच्चों के लिए प्रार्थना कीजिए, उनका नाम लेकर प्रार्थना कीजिए। परमेश्वर से कहिए, प्रभु ये बच्चे आपके दिए हुए दान हैं, इनको आपका वचन सिखाना, इनको सही और गलत का पहचान दिलाना, प्रभु का वचन कैसे अपने जीवन में उसको एक्सेप्ट करना है, कैसे विश्वास में बढ़ना है, कैसे पवित्र आत्मा की सामर्थ को पाना है, कैसे एक जयवंत जीवन को, अ, जीना है, ये सारी बातों को प्रभु इनको सिखाने के लिए आप एक विशेष अनुग्रह मुझे देना। मेरे प्रियो, एक माँ की आंसू को परमेश्वर कभी नहीं टुकराएगा। आप प्रार्थना कीजिए, इतना ही नहीं, आप अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करें। परमेश्वर ने इनके जीवन के लिए कुछ बातों को रखा है, परमेश्वर इनके जीवन के जरिए कुछ करना चाहता है। आप प्रभु से कहना, प्रभु आप मेरे बच्चों को उठाना, आप उनको एक आदर के स्थान में लेकर आना, ताकि आपने जो जो बातें इनके लिए सोच के रखा है, जो जो योजनाओं को रखा है, वो सारी बातें इनके जीवन में पूरा होने पाए। आप प्रार्थना कीजिए कि आपके बच्चे पवित्रताई में आगे बढ़े। आप प्रार्थना कीजिए कि आपके बच्चे गलत मार्ग में ना जाए, उनके जीवन में गलत संगति या गलत रिश्ते में वो लोग ना फंसे, और उनके जीवन में कोई भी गलत आदत या स्वभाव ना हो, वो लोग नशे में ना जाए। और उनके जीवन में मेहनत करना कितना इम्पोर्टेंट है, अनुशासन होना कितना इम्पोर्टेंट है। प्रभु इन बच्चों को सिखाने के लिए आप हमारी मदद करना कर कर आप प्रार्थना कीजिए। मेरे प्रियो, आप अपने बच्चों के लिए प्रार्थना कीजिए कि प्रभु उनको बुद्धि, ज्ञान, समझ से भर दे।
परमेश्वर हरेक को अपना वरदान से भरकर प्रभु अपनी महिमा के लिए इस्तेमाल करें। हमारी इच्छा नहीं, लेकिन प्रभु की इच्छा हमारे बच्चों के जीवन में पूरा होना है। मेरे प्रियो, जिस दुनिया में आज हम रहते हैं, हमारे बच्चे बहुत सारे प्रेशर्स को फेस करते हैं, बहुत स्ट्रेस का अनुभव वो लोग करते हैं। बहुत से वक्त इतने प्रलोभन उनके चारों ओर है कि वो लोग पाप में जल्दी से गिर सकते हैं। तो हम लोग मम्मी होने के नाते हम इनके लिए सिर्फ खाना पकाना हमारी जिम्मेदारी ना रहे, सिर्फ इनको स्कूल की बातें सिखाना हमारी जिम्मेदारी ना रहे, इन सब के साथ हम लोग आत्मिक बातों को सिखाने वाले बन जाए और साथ में इनके लिए प्रार्थना करने वाले बन जाए। आज बाइबल में से भी एक माँ का उदाहरण को मैं आपके सामने लेकर आना चाहती हूँ, जिसने अपना बेटा के लिए रोई और जब वो अपना बच्चे के लिए रोती है तब परमेश्वर उसके आंख को खोल देती है और वो अपने बेटा को बचा पाती है। कौन है ये बहन? उत्पत्ति के किताब अध्याय 21 में हम लोग हजीरा के बारे में पढ़ते हैं। जब हजीरा और इश्माइल अब्राहम के घर से निकल पड़ते हैं, उनके पास जो रोटी और पानी था वो ख़त्म हो जाता है। और उस समय पर ये माँ इतना व्याकुल है क्योंकि वो अपना बेटा को मरते हुए देखना नहीं चाहती है। वो रोती है और उस समय पर स्वर्ग से उसको एक आवाज़ सुनाई देता है, स्वर्गदूत उससे बात करता है कि परमेश्वर ने ये बच्चे के रोने को सुना है। और वहाँ पर लिखा है कि परमेश्वर ने हजीरा के आंखों को खोल दिया और उसने वहाँ पर पानी को देखा और वो वहाँ जाकर अपना बेटा इश्माएल को पानी पिलाती है। मेरे प्रियो, एक बहुत गहरी या एक भेद की बात यहाँ पर है। जब हजीरा प्रभु के सामने अपना बेटा के लिए रोती है, परमेश्वर उसके आंख खोल देती है और वो अपना बेटा को बचा पाती है। बहुत से वक्त हम लोग जब हमारे बच्चों को बढ़ाते हैं, हम लोग हमारे नज़रिए में हमें जो सही लगता है या आज के कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में हम लोग उनको उस तरीके से बढ़ाते हैं, लेकिन हमें समझना है ये बच्चे परमेश्वर के हैं। प्रभु ने इनको हमारे हाथ में कुछ समय के लिए, कुछ सालों के लिए दिया है ताकि हम उनको ऐसे बढ़ाएं कि परमेश्वर की योजना इनमें पूरा हो जाए। इसलिए हमें प्रार्थना करना है, प्रभु आपने हजीरा के आंखों को खोला, प्रभु आप मेरे आंखों को खोल दीजिए ताकि मुझे समझ आए कि मेरे बच्चों को मुझे कैसे बढ़ाना है। मेरे प्रियो, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपके हाथ में है। क्या आप अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करेंगे? जब आप प्रार्थना करेंगे तो आपके बच्चे सुरक्षित रहेंगे। शैतान ने बहुत सारे षड्यंत्र को बना कर रखा है कि किस प्रकार आपके बच्चों को गिराए, किस प्रकार आपके बच्चों को पाप में फंसाए, किस प्रकार आपके बच्चों का जीवन को बर्बाद करे। लेकिन मेरे और आपके आंसू जो परमेश्वर के सामने गिरता है, उन आंसुओं के कारण परमेश्वर हमारे बच्चों को सुरक्षित रखेगा। क्या आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आशीषित रहें? क्या आप चाहते हैं कि आपके बच्चे एक आदर के स्थान में पहुंचे? क्या आप चाहते हैं सबसे बढ़कर इन लोगों की जीवन के जरिए परमेश्वर की महिमा प्रकट हो? तो आज आप ये निर्णय लीजिए कि हर दिन कुछ समय निकालकर मैं अपने बच्चों के लिए रोकर, आंसू बहाकर प्रार्थना करूंगी। मेरे प्रिय बहन, अगर आज आप ये डिसीजन लेती हैं तो मैं निश्चय कहना चाहती हूँ, प्रभु आपके बच्चों को उठाएगा, आशीष देगा, आदर के स्थान में लेकर जाएगा और आपके बच्चों के जरिए परमेश्वर की महिमा इस देश में ज़रूर होगा। अगर आप इस प्रकार का एक निर्णय लेना चाहती हैं तो मेरे साथ एक मिनट प्रार्थना कीजिए। स्वर्गीय पिता, आज का इस गवाही के लिए और आपका वचन के लिए मैं धन्यवाद देती हूँ। जो बहनें ये वचन को सुन रहे हैं, मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु इन लोग मोटिवेटेड हो जाए, एनकरेज्ड हो जाए और आज से लेकर वो लोग अपने परिवार पर ध्यान देने वाले बन जाए। प्रभु एक माँ होना एक बड़ी सेवकाई समझकर उस सेवकाई को आपके सामने हंड्रेड परसेंट को डालते हुए हम लोग उसको करने वाले बन जाए। परमेश्वर पिता, बहुत से वक्त प्रभु हमें नहीं पता कि हमें बच्चों को क्या सिखाना है, कैसे सिखाना है। प्रभु आप हमें बुद्धि और ज्ञान से भर देना। हजीरा की आंखों को खोला हुआ परमेश्वर, आप हमारी आंखों को खोल दीजिए ताकि हमारे बच्चों को हम प्रभु के मार्ग में बढ़ाने वाले बन जाए, उनको वचन सिखाने वाले बन जाए। परमेश्वर पिता, उनको सही क्या है, गलत क्या है, उसका पहचान देने वाले बन जाए। प्रभु हर एक बहन को आप आशीष देना कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। सारा आदर, सारी महिमा आपको देते हुए प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।